यहाँ पर क्लिक करके मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और नई वीडियो सबसे पहले देखने के लिए इस बेल आइकन पर क्लिक करें।
हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपके साथ एक बहुत ही सिंपल और ब्यूटीफुल Sleeve design शेयर करूंगी। तो देखिए, ये मैंने अपनी Sleeve ली है जिस पे हम डिज़ाइन बनाएंगे। तो डिज़ाइन बनाने के लिए सबसे पहले हम यहाँ पर एक निशान लगाएंगे चार इंच पे। तो यहाँ पर मैंने चार इंच पे निशान लगाया और यहाँ पर भी चार इंच पे ही निशान लगाएंगे। और अब इस लाइन को हम सीधी कर देंगे और इसके बाद हम इसकी कटिंग करेंगे। और देखिए, कटिंग करने के बाद हम नीचे वाले भाग को ऐसे खोलेंगे और इसकी मोहरी तैयार करेंगे। तो यहाँ पर देखिए, हम इसको ऐसे मोड़ते हुए फिर एक बार और मोड़ेंगे और ऐसे मोड़ते हुए हम इसको नाखून की मदद से कपड़े को बिठा लेंगे और फिर हम इस पे सुई धागे से तुरपाई करेंगे, यानी कि हैंड स्टिचिंग करेंगे। तो देखिए, यहाँ पर मैंने सुई धागे से हैंड स्टिचिंग कर ली है, आप देख सकते हैं, यानी कि मैंने तुरपाई कर ली है। तो ये मोहरी बनके हमारी रेडी हो गई है। अब हम इस पे डिज़ाइन बनाएंगे। तो डिज़ाइन बनाने के लिए मैंने यहाँ पर पाइपिंग डोरी बना रखी है। अगर आपको पाइपिंग डोरी बनाना नहीं आता है तो मैं नीचे वीडियो की लिंक दे दूँगी, वहाँ पे जाके आप पाइपिंग डोरी बनाना सीख सकते हैं। तो यहाँ पे मैं तीन तीन इंच के लंबे टुकड़े कट करूँगी और दोनों टुकड़ों को ऐसे मोड़ते हुए हम एक दूसरे में ऐसे बांधेंगे। ये देखिए, तो ये डिज़ाइन हमारा कुछ इस तरीके से बन जाएगा। और अब हम इसको अपनी Sleeve के ऊपर अटैच करेंगे। तो देखिए, यहाँ पे आपको जो फिटिंग वाली सिलाई है उसके लिए आपको एक से डेढ़ इंच का मार्जिन रखना है और फिर आपको ये डोरी अटैच करनी है। और यहाँ पे आपको एक चीज़ का ध्यान रखना है, डोरी वाला डिज़ाइन है जो ये ये सिंगल बुट से ही सिलाई लगेगी, क्योंकि एक साइड में जो गांठ हमने लगाई है वहाँ पर डबल बुट से सिलाई नहीं लगेगी। अगर आप लगाओगे तो थोड़ी दिक्कत आएगी, सिंगल बुट से आप इजीली इस पे सिलाई लगा सकते हैं। इसके बाद देखिए, आपको ध्यान रखना है, उल्टे सीधे आपको अटैच नहीं करने हैं, एक जैसे रखते हुए आपको इन पे सिलाई लगानी है। आप इनको थोड़े-थोड़े गैप में भी रख सकते हैं और आप इनको बिल्कुल अटैच करके भी रख सकते हैं। तो मैं पूरी Sleeve के ऊपर अटैच कर लूँगी। तो देखिए, मैंने अपनी पूरी Sleeve के ऊपर इस तरीके से अटैच कर लिए हैं। अब हम अपनी Sleeve को ऐसे पलटेंगे और इस पे एक बैठने वाली सिलाई लगाएंगे। तो यहाँ पे इस साइड से रखते हुए हम इस पे सिलाई लगाएंगे।
आपको ध्यान रखना है, आराम आराम से आपको सफाई से सिलाई लगानी है। ये देखिए, और ये सिलाई लगाने के बाद हम इसमें अपने नीचे वाले भाग को भी अटैच कर लेंगे। तो देखिए, आप डोरियों को ऐसे सीधा रखते हुए और धीरे धीरे करके आप इस पे सिलाई लगा लीजिए। और यहाँ पे मैंने ये सिलाई भी कंप्लीट कर ली है। अब इसके बाद हम इसको फिर से सीधी साइड से पलटेंगे और यहाँ पर भी हम बैठने वाली सिलाई लगा लेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, ये हमारी Sleeve है जो रेडी हो गई है। अब हम जो भी एक्स्ट्रा डोरी है इनको कट कर देंगे और कट करने के बाद हमारी Sleeve ये एकदम तैयार है। अब देखिए यहाँ पर हमारी फिटिंग वाली सिलाई आ जाएगी। तो ये Sleeve design हमारा बनके रेडी हो गया है। आप देख सकते हैं कितना इजी है और देखने में बहुत ही सुंदर लगता है। और ये इसके साथ का नेक का डिज़ाइन है, आप देख सकते हैं इसी की मैचिंग से मैंने Sleeve का डिज़ाइन बनाया है। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, कमेंट्स करके बताएँ कि आपको ये डिज़ाइन कैसा लगा है। आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन को प्रेस करें ताकि हर लेटेस्ट वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे, आप मेरी वीडियो को सबसे पहले देख पाएँ।
तो फ्रेंड्स, आज की वीडियो में बस इतना ही। अब मैं आपको जो इस हफ्ते के दो विनर हैं उनका नाम बताने जा रही हूँ। पहला जो नाम है अमन मावी, फिर से सुनिए अमन मावी। दूसरा जो नाम है अर्पित लड्डा, अर्पित लड्डा। तो देखिए जो मैंने नाम बताए हैं वो अपने कमेंट में अपनी ईमेल आईडी दे दीजिए, मैं वहाँ पे आपसे संपर्क कर लूँगी। और अगर आप मुझे Instagram पे Follow करते हैं तो Instagram पे संपर्क कर सकते हैं, या फिर आप के पास मेरे व्हाट्सएप नंबर हैं तो व्हाट्सएप पे संपर्क कर सकते हैं। और व्हाट्सएप नंबर नहीं है, स्टाफ के पास नहीं है, तो आप अपने कमेंट में अपनी ईमेल आईडी दे दीजिए, मैं वहाँ पे आपसे संपर्क कर लूँगी। और जो पिछले हफ्ते के विनर हैं उनकी कोरियर मैंने यहाँ से आज निकाल दी है। Thank you.